कपिल शर्मा के बारे में ऐसे CECRETS जो बहुत ही कम लोगों को पता है। इनका शो ब्रिटेन के शो से इंस्पायर्ड है। कॉमेडी नाइट विद कपिल बंद क्यों हो गया? इनकी फर्स्ट सैलरी तीन सौ रुपए थी। और क्यों बड़े बड़े लोगों ने जैसे कि एम एस धोनी, रजनीकांत ने इस शो में आने से मना कर दिया? और सबसे इंपॉर्टेंट, कैसे सलमान भाई ने kapil sharma show को बचाया? भाई ये सब कौन बताएगा? ऑफकोर्स हम बताएंगे। The great Indian laughter challenge में कपिल शर्मा को रिजेक्ट कर दिया गया था। बेसिकली उनके जोक्स अच्छे नहीं थे इसकी वजह से। बट इन्होंने भाई मेहनत नहीं छोड़ी और बार बार ऑडिशन दिया। कॉमेडी सर्कस इन्होंने कंटिन्यूअस छह बार जीता है। उसके अंदर जो दस लाख की प्राइज मनी मिली थी वो इन्होंने पूरी अपनी बहन की शादी पे लगा दी थी, क्योंकि ये चाहते थे कि अपने गांव में सबसे अच्छी शादी मेरी बहन की हो। कपिल शर्मा अपने शो में teleprompter यूज करते हैं। बेसिकली आपने देखा होगा शो में काफी चीजें होती है वो ऐसा लगता है कि अचानक से हो रही हैं और काफी फनी भी लगती हैं। और तो एक बार इनके teleprompter की फोटो भी लीक हो चुकी थी। बट भाई teleprompter को यूज करना कोई गलत बात नहीं है। जब आप ये शो देखते हो तो आपको पता नहीं होता कि ये शो स्क्रिप्टेड है, बट रियलिटी में भाई काफी स्क्रिप्टेड होता है। पर इसकी बेस्ट चीज ये है, इसकी स्क्रिप्ट इतनी अच्छी होती है कि आपको फील ही नहीं होता कि ये लोग स्क्रीन में देख के बोल रहे होते हैं। कॉमेडी नाइट्स विद कपिल ये एक ब्रिटिश के शो से इंस्पायर्ड है, कुमार एट नंबर 42। इस शो में भी लड़के के पीछे वाइफ उसकी पड़ी रहती है और उसमें भी एक दादी होती है और सभी लोग होस्ट को बहुत परेशान करते हैं। उसके साथ साथ ये होस्ट कॉमेडी भी बहुत करता है और यही सेम टू सेम चीज इन्होंने कॉमेडी नाइट्स विद कपिल में डाली है, जो कि बहुत कम लोगों को पता है, क्योंकि ये शो इंडिया में टेलीकास्ट ही नहीं हुआ था। कपिल शर्मा वैसे तो कॉमेडी किंग है, पर वो ऐसे भी बहुत बड़े किंग हैं।
आप क्या बहुत ज्यादा पीते हो क्या?
मतलब उनके पास बहुत ज्यादा पैसा है। उनकी नेटवर्थ ऑलमोस्ट 336 करोड़ की है और उनकी साल की इनकम 30 से 40 करोड़ तक आ जाती है। ऑडियंस के प्यार के अलावा कपिल जी ने काफी एक्सपेंसिव चीजें भी ओन कर रखी हैं, जैसे कि उनका अपार्टमेंट 15 करोड़ का, फार्म हाउस 25 करोड़ का, वैनिटी वैन 5.5 करोड़ की। अगर कार्स की बात करें तो Mercedes Benz S three fifty one point one crore, Volvo XC ninety ninety three lakh, Range Rover Evoque sixty lakhs की। भाई कपिल पूरी टीवी इंडस्ट्री के highest paid anchor है। वो एक हफ्ते के 1 करोड़ रुपए लेते हैं। पहले जब ये स्टार्ट करा था तो वो 30 लाख रुपए लिया करते थे, बट उन्होंने स्लोली स्लोली प्राइस इंक्रीज किया, क्योंकि ऑफकोर्स भाई पूरे वर्ल्ड में काफी ज्यादा फेमस होने लग गए थे। वैसे काफी कम लोगों को पता है, बट कपिल शर्मा के बाल नहीं है भाई, वो विग लगाते हैं। कपिल शर्मा गाना बहुत अच्छा गाते हैं और वो बनना भी सिंगर चाहते थे जब वो मुंबई में आए थे, बट बन गए कॉमेडियन। पाकिस्तान प्रीमियर लीग भाई उसमें कपिल शर्मा जी ने भी परफॉर्म किया है, बट इसकी वजह से उनको काफी ज्यादा हेट मिली थी। और भाई आपने भी नोटिस किया होगा जैसे कि गुत्थी, दादी, ये सब कैरेक्टर्स अब kapil sharma show में क्यों नहीं आते? तो भाई उनके राइट्स काफी हद तक कलर्स के पास है और वो कलर्स ने बेचने से मना करा था, जिसकी वजह से इनको नए कैरेक्टर्स लाने पड़े, जैसे कि मशहूर गुलाटी, बम्पर, अपने दम पर।
मैं हूं बम्पर, रहती हूं अपने दम पर।
कपिल शर्मा की पहली सैलरी तीन सौ रुपए थी। कॉमेडी करने के बाद उनको पीसीएफ बूथ जैसे कई काम करने पड़ते थे। ये तीन सौ रुपए भी उनको तब मिलते थे जब वो अपने दोस्त के साथ कॉलेज के टाइम पे गाने गाने जाया करते थे। और ये जिन दोस्त के जाया करते थे वो एक गिटारिस्ट है जो कि अभी kapil sharma show में ही है, उनका नाम है दिनेश। बेसिकली इन्होंने जब अपना पहला शो स्टार्ट करा था कॉमेडी नाइट्स विद कपिल, उस टाइम ये शो बहुत नया नया था, तो कोई भी बॉलीवुड से आने के लिए इनके शो में रेडी नहीं था। बट ये ब्रेक तब हुआ जब एक बार धर्मेंद्र जी एक एपिसोड में आए और उसके बाद काफी एक्टर्स ने आना चालू कर दिया। और भाई अब देखो, अब तो हर बंदा आना चाहता है इनके शो में। कपिल शर्मा में अभी तक काफी बड़े बड़े लोग आ चुके हैं, जैसे कि विराट कोहली, salman khan, शाहरुख खान, जैकी चैन, प्रभास। बट काफी सेलिब्रिटीज जिन्होंने आने से मना कर दिया था। सबसे पहले रजनीकांत और एम एस धोनी, जिनका शेड्यूल इतना बिजी था कि उन्होंने मना कर दिया था। लता मंगेशकर जी, उन्होंने अपनी हेल्थ की वजह से मना करा था।
और मुकेश खन्ना, भाई उनको लगता था कि इस शो में बहुत ही नेगेटिव और वल्गर जोक्स बोले जाते हैं तो वो इस शो में कभी भी नहीं आएंगे। कपिल शर्मा जी को Indian television of the year का अवार्ड भी मिला है, ये बहुत ही बड़ा अवार्ड है भाई। 2013 में मिला था क्योंकि इनका शो बहुत ही ज्यादा फेमस हो चुका था, ना कि इंडिया में बल्कि पूरे वर्ल्ड में। उस टाइम कपिल शर्मा अपने पीक पे थे, बट एक दिन आता है और कॉमेडी नाइट्स विद कपिल बंद हो जाता है। इनका लास्ट शो में पूरी कास्ट रोई थी, बट ये एपिसोड आज तक स्ट्रीम नहीं हुआ। सलमान भाई ने कपिल के करियर की जान बचाई थी, यही तो प्यार है सलमान भाई का, मारते भी खुद हैं, बचाते भी खुद हैं और उड़ाते भी खुद हैं।
गजब बेइज्जती है।
बेसिकली सीन ये हुआ था कि kapil sharma show से सारी कास्ट छोड़ के जा रही थी, तो उस टाइम सोनी ने बोला था कि कास्ट को लिया वरना हम 10 कदम को रिप्लेस कर देंगे। तो सलमान ने 10 कदम करने से मना कर दिया, जिसकी वजह से ये स्ट्रीम कभी हुआ नहीं और कपिल शर्मा कभी गया नहीं। तो बस भाई वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना और हम मिलते हैं आपको हमारी नेक्स्ट वीडियो में, बट उसके पहले सब्सक्राइब करना मत भूलना।